Fifty plus question in one video. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Brinder Study IQ GK पर। फ्रेंड्स, आज आपके लेकर आया हूँ Biology साइंस के मोस्ट क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट। अगर आप किसी प्रिपरेशन कर रहे हो SSC, upsc, railway, NDA, CDS, AFCAT या फिर कोई भी स्टेट एग्जाम, सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट, आपके सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सेक्टर आने वाले एग्जाम इसको मेरी ही वीडियो से मिलेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। फ्रेंड, आपको हर क्वेश्चन के चार ऑप्शन दिए जाएंगे। अगर आपको इनमें से किसी भी क्वेश्चन का आंसर पहले से आता है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताना। तो स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, genes are the hereditary units located in the option R nuclear membrane, option B chromosome, option C lysosome and option D cell membrane. Friends, question basically पूछा गया था कि जो जीन्स होते हैं ना, जिनको हम हेरिडिटरी यूनिट बोलते हैं, वो कहाँ पाए जाते हैं इन चारों में से। चार ऑप्शन दिए गए थे, option are nuclear membrane, option B chromosome, option C lysosome and option D cell membrane. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि chromosome. Genes are the hereditary units located in the answer is option B यानी कि क्रोमोसोम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बेसिकली यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन जाता है, जैसे कि अगर आपसे ये पूछा जाए कि इनमें से ऐसा कौन सा है जिसको हम सुसाइडल बैग या फिर डाइजेस्टिव बैग के नाम से भी जानते हैं, तो अगर आंसर आता है तो आप कमेंट बॉक्स जरूर लिखना। तो आंसर है बेसिकली ऑप्शन सी यानी कि लाइसोसोम। एक क्वेश्चन यहाँ पर और भी बन जाता है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि ऐसा कौन सा पार्ट है सेल का जिसको हम पावर हाउस ऑफ सेल भी बोलते हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? माइटोकॉन्ड्रिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। अगर आपसे ये पूछा जाए कि सेल वॉल किस सेल में एब्सेंट होती है, एनिमल सेल या प्लांट सेल में, तो आंसर क्या हो जाएगा? It is absent in animal cell. ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, Which are the following is responsible for transpiration? Option R xylem, option B root, option C stomata and option D bark. Friends, question basically पूछा गया था कि इनमें से कौन सा पार्ट है प्लांट, प्लांट का जो कि रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए? ट्रांसपायरेशन के लिए। चार ऑप्शन दिए गए थे, option are xylem, option B root, option stomata and option D bark. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि stomata is responsible for transpiration. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, Which are the following is the earliest gland to appear in the embryo? Option R pituitary gland, option B thyroid gland, option C adrenal gland and option D ovary. Friends, question basically पूछा गया था कि एम्ब्रियो में सबसे पहला जो ग्लैंड, ग्लैंड अपीयर होता है वो कौन सा है। चार ऑप्शन दिए गए थे, option R pituitary gland, option B thyroid gland, option C adrenal gland and, and option D ovary. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि thyroid gland is the earliest gland to appear in embryo. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बेसिकली यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन जाता है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो एड्रेनल ग्लैंड है वो किस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, यानी कि सिंगल ही है या पेयर्ड में, तो आंसर क्या हो जाएगा, पेयर में एग्जिस्ट करते हैं। और ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, अबव किडनी। आप इसको भी याद है, ये दोनों क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे गए, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट लेते हैं, redness in the apple is due to option R anthocyanin, option B lycopene, option C carotene and option D xanthophyll. Friends question basically पूछा गया था कि जो एप्पल में रेडनेस होती है ना थोड़ी थोड़ी, आपने देखा होगा, तो वो रेडनेस बेसिकली किसके कारण है। आपको चार ऑप्शन दिए गए थे, option R anthocyanin, option B lycopene, option C carotene and option D xanthophyll. Answer क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए यानी कि anthocyanin. Redness in apple is due to option A anthocyanin. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। फ्रेंड्स आपके लिए मैंने सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सही वीडियो को एंड तक जरूर देखना। फ्रेंड आपको इस चैनल में हमेशा ही क्वालिटी ज्ञान दिया जाता है जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी यूजफुल है। आपके लिए मैंने ऑलरेडी बहुत सारा कंटेंट डाल रखा है जीके से रिलेटेड जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी यूजफुल है, तो फ्रेंड सारी वीडियोस आप एग्जाम से पहले ज़रूर देख लेना। नेक्स्ट लेते हैं, which are the following vitamin is also known by ergocalciferol. Option R vitamin D two, option B vitamin D three, option C vitamin B twelve and option D vitamin B six. तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए यानी कि vitamin D two is also known by ergocalciferol. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बेसिकली आपको मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूँ जिसका जो आंसर है आपने मुझे कमेंट बॉक्स जरूर बताना है। आपको ये बताना है कि विटामिन डी की डेफिशिएंसी की वजह से कौन सी डिजीज होती है हमें। Next question, which are the following test help to diagnosis of cancer? Option A urine test, option B blood test, option C biopsy and option D X-ray. Answer क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी यानी कि biopsy test help in the diagnosis of cancer. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। हम बेसिकली बायोप्सी में करते हैं कि आपका कुछ बॉडी का पार्ट थोड़ा सा वो सैंपल के तौर पर लेते हैं, फिर जाके उसका लेबोरेटरी में टेस्ट करते हैं, उससे हेल्प से कैंसर को डायग्नोस किया जाता है। Next question, largest gland of the body is option A liver, option B pancreas, option C pituitary and option D thyroid gland. Answer is option A यानी कि liver is the largest gland of human body. Basically यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन जाता है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो हेपरिन हार्मोन होता है बेसिकली को हम एंटी कोगुलेंट एजेंट बोलते हैं, जो कि ब्लड को कोगुलेट नहीं होता, नहीं होने देता हमारी बॉडी में, उसको सक्रीट कौन करता है? तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी कि लीवर। एक क्वेश्चन यहाँ पर और बन जाता है अगर आपसे ये पूछा जाए कि ऐसा कौन सा हमारा बॉडी पार्ट है ह्यूमन बॉडी में जिसमें सबसे ज़्यादा अपने आप को ठीक करने की क्षमता, यानी कि सेल्फ रीजनरेशन पावर या फिर रीजनरेशन पावर या हाईएस्ट रीजनरेशन पावर किस में होती है, तो आंसर क्या हो जाएगा लीवर में। और सबसे कम किस में होती है, तो हो जाएगा न्यूरॉन सेल या फिर नर्व सेल। आप दोनों क्वेश्चन को याद रखिए, ये कई बार एग्जाम में पूछेंगे, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट लेते हैं, Jaundice causes the infection in option R brain, option B liver, option C kidney and option D spleen. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि liver. Jaundice causes the infection in liver. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, glaucoma is the disease of option R skin, option B lungs, option C liver and option D eyes. तो आंसर इज ऑप्शन डी यानी कि आइज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो ह्यूमन आई का लीस्ट डिस्टेंस विजन है वो कितना सेंटीमीटर का होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट लेते हैं, the ability of the eye to see in the dark is due to the production of purple pigment known as option R carotene, option B rhodopsin, option C iodopsin and option D retinene. Friends question BC के लिए पूछा गया था, हमको रात को भी विजिबल हो जाता है, तो विजिबल इसलिए हो पाता है क्योंकि हमारी आंख में एक पर्पल कलर का पिगमेंट प्रेजेंट होता है। अब आपसे ये पूछा गया था कि उस पर्पल पिगमेंट को हम क्या बोलते हैं। चार ऑप्शन दिए गए थे, option R carotene, option B rhodopsin, option C iodopsin and option D retinene. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि rhodopsin is the purple pigment present in human eye which help the which the ability which help human eye to see in dark. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट लेते हैं, which part of the eye get inflamed and become pink when dust gets into? Option R cornea, option B choroid, option C conjunctiva and option D none of these. Friends question basically पूछा गया था कि अगर हमारी आंख में डस्ट चला जाए तो जो पार्ट हमारा स्वेलिंग हो जाती है या फ्लेम्ड हो जाता है या फिर थोड़ा कलर चेंज होता है, पिंक कलर का हो जाता है, तो वो कौन सा पार्ट है हमारी ह्यूमन आई का। चार ऑप्शन दिए गए थे, option R cornea, option B choroid, option C conjunctiva and option D none of these. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि conjunctiva part of the eye get inflamed and become pink when dust gets into. Important question है। नेक्स्ट लेते हैं, The teeth which develop two times in their life cycle of the human beings are option R 4 teeth, option B 12 teeth, option C 20 teeth and option D 28 teeth. Answer is option C यानी कि 20 teeth which de- develop two times in the life cycle of the human being. Next question, which are the following organ break fats to produce cholesterol? Option R intestine, option B liver, option C lungs and option D kidney. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि liver is the organ which break fat to produce cholesterol. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बेसिकली यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन जाता है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि structure and function unit of kidney is, तो आंसर क्या हो जाएगा? नेफ्रॉन। अगर हम बात करें structure and function unit of brain, तो आंसर क्या हो जाएगा? न्यूरॉन। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछे गए। नेक्स्ट आते हैं, the bile produce through option liver, option B stomach, option C pancreas and option D gall bladder.
आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि लीवर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बेसिकली यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन जाता है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो हमारा स्टमक है ना उसमें कौन सा एसिड प्रोड्यूस होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? एच सी एल, जिसको हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी कहते हैं। अब बात यहाँ पर ये आ जाती है, अगर हमारी बॉडी में एसिड बनता है तो फिर वो हमारे अदर बॉडी पार्ट को अफेक्ट क्यों नहीं करता है? तो इसका जो आंसर है बेसिकली हमारे स्टमक में फ्रेंड एक और म्यूकस बनता है जो कि हमें प्रोटेक्ट करता है किसे? एच सी एल से। आप इसको भी याद रखिए, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट लेते हैं, energy store in liver and muscle in the form of option R carbohydrates, option B fat, option C protein and option D glycogen. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी कि ग्लाइकोजन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, the faecal matter is remove through the anus from time to time is known as option R absorption, option B egestion, option ingestion and option D assimilation. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि egestion. The faecal matter is remove through the anus from time to time is known as answer option B यानी कि इजेशन। फ्रेंड्स अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा प्लीज़ वीडियो को लाइक और मिनिमम टेन फ्रेंड शेयर जरूर करेगा। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक पर ज्वाइन कर सकते हो as Brinder Study IQ GK। Next लेते हैं, अब breath test used by the traffic police to check drunk and driving uses option R potassium dichromate sulphuric sulphuric acid, option B potassium permanganate sulphuric acid, option C turmeric on filter paper and option D silica gel coated with silver nitrate. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि potassium dichromate with sulphuric acid is used by traffic police breath test to check drunken driving. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट लेते हैं, white lung disease is prevalent among the workers of option R paper industry, option B cement industry, option C cotton industry and option D coal industry. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि cotton industry. Next question, which are the following animal breathe through their skin? Option R fish, option B pigeon, option C frog and option D cockroach. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि frog animal breathe through their skin. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो फिश है वो कहाँ से ब्रीथ करते हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? Gills. Next question, the organ that filter blood in human body is option R heart, option B thymus, option spleen and option D liver. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि spleen organ that filter blood in human body. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बेसिकली यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन जाता है, अगर आपसे ये पूछा है कि ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी किसे बोला जाता है, तो आई थिंक इसका जो आंसर है वो है स्प्लीन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया ये भी। Next question, the excretory system in flat worm is option R flame cell, option B renal renal gland, option C alimentary canal and option D urinary bladder. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि flame cell. Excretory system in the flat worms is answer is option A यानी कि फ्लेम सेल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट हैं, when kidney fail to function There is accumulation of option of fats in the body, protein in the body, sugar in the blood and option D nitrogenous waste product in the blood. Answer is option D यानी कि nitrogenous waste product in the blood. Kidney fail to function, there is accumulation of nitrogenous waste in the blood. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट लेते हैं, lactogenic hormone is secreted by option R placenta, option B ovary, option C pituitary gland and option D mammary gland. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि pituitary gland. Lactogenic hormone is secreted by, तो आंसर इज ऑप्शन सी यानी कि pituitary gland. Next question, which are the following endocrine gland is situated in the neck? Options are pancreas, option B thyroid, option C pituitary and option D adrenal. Answer is option B यानी कि thyroid gland is situated in the neck. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट होते हैं, sex hormones are synthesized from option R protein, option B nucleic acid, option C general fat and option D cholesterol. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी कि cholesterol. Sex hormone are synthesize from, answer is option D यानी कि कोलेस्ट्रॉल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, the thymus gland produce a hormone called option R thyroxine, thymosin, thyronine and option D calcitonin. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि thymosin. The thymus gland produce a hormone called thymosin. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। फ्रेंड्स अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। और फ्रेंड्स आप चैनल की प्लेलिस्ट जरूर जाकर ले, आपके लिए मैंने ऑलरेडी बहुत सारा कंटेंट डाल रखा है, जैसे कि मैंने science gk की सीरीज स्टार्ट की हुई है, साथ में मैंने एनवायरनमेंट सीरीज़ भी स्टार्ट की हुई है, और भी मैंने सीरीज स्टार्ट की जैसे कंप्यूटर की भी है। तो फिर वो सारी वीडियोस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए, तो आप उन उन वीडियो को जाकर एक बार ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट आते हैं, which one of the following endocrine gland is not found in pairs in human? Option R adrenal, option pituitary, option testis and option D ovary. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि pituitary endocrine gland is not found in pairs in human. बाकी तीनों ही पेयर्स में एग्जिस्ट करते हैं, चाहे वो ओवेरी हो, टेस्टिस हो या फिर एडर्नल हो। Next question, meningitis disease affect which part of the body? Option R intestine, option B brain, option C gum and option D skin. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि brain. Meningitis disease affect which part of body? तो आंसर क्या हो जाएगा? ब्रेन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बेसिकली फ्रेंड जो मेनिंजाइटिस डिजीज है ना, बेसिक होती क्यों है? क्योंकि फ्रेंड एक क्या होता है कि जो हमारा ह्यूमन का ब्रेन होता है ना, उसमें एक फ्लूइड पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड, जो कि प्रोटेक्ट करता है ब्रेन को किससे? मैकेनिकल शॉक से। अगर उसकी क्वांटिटी हमारे ब्रेन में ज़्यादा हो जाएगी ना, तो तब जो हमें डिजीज़ होती है उसको हम बोलते हैं meningitis disease. Next question, Which lobe of the human brain is associated with hearing? Option R frontal lobe, option B parietal lobe, option C temporal lobe and option D occipital lobe. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि temporal lobe of human brain is associated with hearing. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बेसिकली यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन जाता है, इसका जो आंसर है आपने मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। क्वेश्चन ये है, आपको ये बताना है कि हम ह्यूमन ब्रेन के किस पार्ट को लिटिल ब्रेन के नाम से भी जानते हैं। Next question, Widal test is used for diagnosis of option malaria, option B cholera, option C typhoid and option D none of these. Answer is option C यानी कि typhoid. Widal test is used for diagnosis of typhoid. Next question, the kidney shaped guard cell are present in dicot plant, option B monocot plant, option C both A and B and option D algae. Answer is option A यानी कि डाइकॉट प्लांट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट आते हैं, cactus is referred to as option R hydrophytes, option B mesophyte, option C xerophyte and option D epiphyte. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि जीरोफाइट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, yellow spot on citric leaves is due to the deficiency of option R zinc, option B magnesium, option C boron and option D iron. Friends question basically ये पूछा गया था कि आपने देखा होगा जितने भी सिट्रस फ्रूट होते हैं ना, उनके ऊपर कई बार येलो स्पॉट्स जो है वो आ जाते हैं। अब आपसे ये पूछा गया था वो किसकी डेफिशिएंसी की वजह से आते हैं, तो चार ऑप्शन दिए गए थे, zinc, option B magnesium, option C boron and option D iron. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी की वजह से येलो स्पॉट्स आ जाते हैं सिट्रस फ्रूट्स की लीव्स के ऊपर। Next question, which part of the brain is called little brain? ये क्वेश्चन आपसे पूछा था मैंने रिसेंटली, बट यहीं पे आ गया। ऑप्शन है cerebrum, option B cerebellum, option C corpus callosum and option D medulla oblongata. Answer is option B यानी कि cerebellum part of the brain is called little brain. अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो हमारा ब्रेन है उसका सबसे बड़ा लार्जेस्ट पार्ट कौन सा है, तो आंसर क्या हो जाएगा? सेरिब्रम। इसको भी याद रखिए, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। Next question, respiration is controlled by which part of the brain? Option R medulla oblongata, option B cerebellum, option C olfactory lobes and option D hypothalamus. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि medulla oblongata control respiration. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, the part of the brain which control emotion reaction in our body. Option R meninges, option B thalamus, option C cerebrum and option D hypothalamus. Answer is option D यानी कि hypothalamus part of the brain which control emotional reaction in human body. Next question, which of the following secrete growth hormone? Option R adrenal gland, option B pituitary gland, option C gonads and option D pancreas. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि pituitary gland secrete growth hormone. Next question, Which are the following protein is found in nails, यानी कि हमारी नाखून में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? Option are histone, option B keratin, option C elastin and option D actin. Answer is option B, यानी कि keratin protein is present is found in human nails या फिर किसी भी nails. Next question, who collect blood from organs? Option are arteries, option B veins, option lungs and option D nerves. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि veins collect blood from various organ. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, in crocodile heart is option two chamber, option B three chamber, option C four chamber and option D five chamber. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि four chamber heart is present in crocodile. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। फ्रेंड्स अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लग रहा है प्लीज़ वीडियो को लाइक और मिनट एंड फ्रेंड शेयर जरूर करें। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फिर ज्वाइन कर सकते हो as Brinder study IQ GK. Friends एक क्वेश्चन यहाँ पर जनरली पूछा, कई बार एग्जाम में पूछा गया तो आपको मैं बता देता हूँ। अगर आपसे पूछा है कि ऐसा कौन सा एंजाइम है जो कि सबसे पहले मिक्स होता है हमारे पूरे फूड में, तो आंसर क्या हो जाएगा? पेटलिन या फिर सलाइवरी अमाइलेज। इसको याद रखिएगा, ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट लेते हैं, peeling of the onion causes tears as onion release. Option sulphonic acid, option B sulphonic acid, option C amino acid and option D carbolic acid. Friends question basically पूछा गया था, जब हम प्याज को छीलते हैं ना तो हमारी आंखों में जब आंसू आ जाते हैं, तो अब आपसे ये पूछा गया था कि जो आंसू आते हैं वो क्यों आते हैं। चार ऑप्शन दिए गए थे, option A sulphonic acid, option B sulphonic acid, option C amino acid and option D carbolic acid. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, सॉरी फ्रेंड्स का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी यानी कि सल्फेनिक एसिड। करेक्ट कर लीजिएगा, इसका आंसर है ऑप्शन बी यानी कि sulphonic acid cause tear on peeling onion. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट है, urea is transported by option plasma, option B lymph, option C RBC and option B WBC. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि plasma transport urea. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। फ्रेंड बात हो रही थी आरबीसी और डब्ल्यूबीसी की। आरबीसी की full form red blood cell, white blood cell, WBC की फुल फॉर्म व्हाइट ब्लड सेल। अगर हम बात करें आरबीसी, अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो आरबीसी होती है उनका जो लाइफ स्पैन होता है वो कितने दिन का होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? 120 डेज। अगर हम बात करें डब्ल्यूबीसी की, उनका जो लाइफ स्पैन होता है वो कितने दिन का होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? 3 टू 10 डेज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों ही। नेक्स्ट नेक्स्ट लेते हैं, how many bones present in human ear? Option are six, option B seven, option eight and option D nine. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि six bone present in the human ear. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। अगर आपसे पूछा कि हमारी बॉडी में स्मॉलेस्ट बोन कौन से वो कहाँ पाई जाती है, तो आंसर क्या आएगा? Stapes bone present in human ear. अगर आपसे ये पूछा है कि हमारी बॉडी में सबसे बड़ी जो बोन है वो कौन से, तो आंसर क्या हो जाएगा? फीमर, या फिर हमको थाई बोन भी कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि हमारी बॉडी में लार्जेस्ट मसल कौन सा, तो आंसर क्या हो जाएगा? ग्लूटस मैक्सिमा। ये तीनों क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछे गए, तो आपके लिए भी इंपॉर्टेंट हैं, तो आप इनको नोट ज़रूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट लेते हैं, name the largest gland of human body. Option A liver, option B pituitary gland, option skin and option D pancreas. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि लीवर इज लार्जेस्ट ग्लैंड। अगर हम बात करें स्मॉलेस्ट की तो आंसर क्या हो जाएगा? Pituitary is the smallest gland. Friend basically यहाँ पे दो तीन क्वेश्चन और बन जाता है। अगर आपसे ये पूछा है कि जो लार्जेस्ट आर्टरी होती है हमारी बॉडी में उसको हम क्या बोलते हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? एब्डोमिनल एरोटा। अगर हम बात करें लार्जेस्ट वेन की तो आंसर क्या हो जाएगा? इंफीरियर वेना कावा। अगर हम बात करें लार्जेस्ट डब्ल्यूबीसी यानी कि वाइट ब्लड सेल की, उसको हम क्या बोलते हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? मोनोसाइट। अगर हम स्मॉलेस्ट की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा? लिम्फोसाइट। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में पूछे गए। अगर आपसे ये पूछा है कि लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड कौन सा हमारी बॉडी में, तो आंसर क्या हो जाएगा? थायराइड ग्लैंड। इसको भी याद रखिए, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट लेते हैं, how many bones make face of a person, यानी कि कितनी हड्डियां मिलकर किसी मनुष्य का जो फेस यानी कि चेहरा जो मिलकर बनाती हैं। चार ऑप्शन दिए थे, option sixteen bone, option fifteen bone, option fourteen bones and option seventeen bones. Answer is option C यानी कि fourteen bones make a face of a person. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, the least distance vision of human eye is option R twenty five centimetre, option B two fifty M M, option C zero point two five and option D all of the above. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी कि ऑल ऑफ द अबव। अगर सेंटीमीटर में पूछा तो ट्वेंटी फाइव, अगर एम एम में पूछा तो आंसर का two fifty. Next question, what happen to people when the intensity of the outside light is high? Option R contract, option B expand, option shutter close and option D no impact. Friends question basically पूछा गया था, अगर मान लेते हैं कि अगर बाहर की जो लाइट सनलाइट आ रही है ना वो काफ़ी तेज़ है या फिर उसकी इंटेंसिटी ज़्यादा है, तो उस टाइम जो पीपल है हमारी आंख का उसके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। चार ऑप्शन दिए थे, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, एक्सपेंड कर जाएगा, बंद हो जाएगा या फिर कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। आंसर इज ऑप्शन ए यानी कि contract. Pupil when the intensity of outside light is high then pupil contracts. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, name the part of human body और eye in which no blood found. Option retina, option B pupil, option C cornea and option D iris. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि cornea is a part of human body और human eye in which no blood found. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बात करते हैं फ्रेंड्स फोर्टी नाइन क्वेश्चन की। The yellow colour of the urine is cause by which pigment. Friends question basically पूछा गया था कि जो हमारा यूरिन होता है ना उसका येलो कलर होता है बेसिकली वो किस पिगमेंट की वजह से होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? यूरोक्रोम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, Kidney stone which form in the kidney is made up of. Friends question basically पूछा गया था कि जो हमारी, आपने सुना होगा कुछ लोग कहते हैं कि हमारी किडनी में स्टोन बन गया। आपसे ये पूछा गया था कि जो किडनी में स्टोन बन जाता है तो बेसिकली वो किसका बना होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? कैल्शियम ऑक्सलेट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, pleura is the covering of, तो आंसर क्या हो जाएगा? लंग्स। तो बेसिकली जो हमारे लंग्स होते हैं उसके ऊपर एक कवरिंग होती है, उसको हम क्या बोलते हैं? प्लोरा। अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो ह्यूमन का वॉइस बॉक्स उसको हम क्या बोलते हैं और जो बर्ड्स का जो वॉइस बॉक्स उसको हम क्या बोलते हैं, तो जो फ्रेंड्स ह्यूमन का वॉइस बॉक्स को हम बोलते हैं लारिनेक्स, और जो बर्ड्स का होता है ना वॉइस बॉक्स को हम बोलते हैं सिरिनिक्स। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, name the part of human ear which collect the sound wave and transmit it to ear drum. Answer क्या हो जाएगा? Pinna is the part of human ear which collect the sound wave and transmit to the ear drum. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। Last question, the eye of the animal glows due to the presence of which pigment, तो आंसर क्या हो जाएगा? Tapetum lucidum. Friends question basically पूछा गया था कि आपने देखा होगा कि कुछ एनिमल्स की आंखें जो रात को वो चमकती हैं, तो आपसे ये पूछा गया था वो क्यों चमकती हैं, ऐसा क्या होता है उनकी आंखों में या कौन सा पिगमेंट होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? टैपिडम लूसिडम। तो फ्रेंड ये फिफ्टी प्लस क्वेश्चन थे Biology science gk के। अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा प्लीज़ वीडियो को लाइक और मिनिमम टेन फ्रेंड शेयर जरूर करिए। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक ज्वाइन कर सकते हो as Brinder Study IQ GK। और फ्रेंड्स हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ताकि नेक्स्ट वीडियो अपडेट जल्दी जल्दी मिल जाए। तो thank you so much video, please like share and comment. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो अच्छे टॉपिक पर। Thank you so much and wish you all the best for upcoming exam. Thank you so much.